हेलो स्टूडेंट स्टूडेंट तो आज हम Selina concise class ninth I C S E exercise thirteen A का क्वेश्चन नंबर फोर डिस्कस करेंगे, जो हम आपको पहले नहीं बता पाए थे। चलिए इसको स्टार्ट करते हैं। देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है, कह रहा है the given figure, ये आपको यहाँ पे एक फिगर दिया हुआ है, आपको डरने की ज़रूरत नहीं है, ये फिगर बुक में दिया हुआ है। शोज अ क्वाड्रिलेटरल, कह रहा है यहाँ पे एक फिगर है जो क्वाड्रिलेटरल शो करता है। क्वाड्रिलेटरल का मतलब क्या होता है? क्वाड का मतलब होता है फोर। ये जो क्वाड लिखा है ये पूरा क्या है, क्वाड्रिलेटरल, मैंने शॉर्ट फॉर्म में लिख दिया है। क्वाड का मतलब होता है फोर और लेटरल का मतलब होता है साइड। मतलब ऐसा फिगर जो चार साइड से मिलकर बना हो उसको हम क्या कहते हैं, उसको हम क्वाड्रिलेटरल कहेंगे। तो देखिए चार साइड यहाँ पे कौन सी है, A B, B C, C D और डी ए। I hope आपको ये बात क्लियर होगी। एक बार फिर से, क्वाड्रिलेटरल का मतलब क्या है, ऐसा कोई फिगर जो चार साइड से मिलकर बना हो। क्वाड का मतलब होता है फोर और लेटरल मतलब होता है स्ट्रेट लाइन या साइड। तो ऐसा फिगर जो चार साइड से मिलकर बना हो उसको हम कहेंगे क्वाड्रिलेटरल। यहाँ पे चार साइड कौन सी है, A B, B C, C D and D A. Okay, हमें इस बी डी को कंसीडर नहीं करना है, ये इस फिगर का डायगोनल है। इन विच, उसके बाद क्या कह रहा है, ए डी की वैल्यू कितनी दी है, थर्टीन दी है, मतलब आपको ये थर्टीन दिया है। D C is equal to twelve, D C आपको ट्वेल्व दिया है। B C is equal to three, B C आपको कितना दिया है, थ्री दिया है। आपको फाइंड आउट करना है ए बी की लेंथ, आपको ए बी की लेंथ फाइंड आउट करनी है। तो स्टूडेंट ये बहुत ही आसान क्वेश्चन है, इसमें बस हम दो बार Pythagoras Theorem का इस्तेमाल करेंगे और किस तरीके से करेंगे ये मैं आपको अभी बताने जा रहा हूँ। चलिए इसको देखते हैं कैसे करना है। Solution in triangle B C D, क्या कहा मैंने, in triangle B C D we will apply Pythagoras theorem by apply by apply P T. P T means Pythagoras theorem. Pythagoras theorem क्या कहता है, हाइपोटेनस का square is equal to base का स्क्वायर प्लस परपेंडिकुलर का स्क्वायर। अच्छा, बी सी डी ट्रायंगल में हाइपोटेनस होगा क्या, नब्बे डिग्री के अपोजिट वाली साइड को क्या कहते हैं, नब्बे डिग्री के अपोजिट वाली साइड को क्या कहते हैं, हाइपोटेनस कहते हैं। तो हमने बी सी डी ट्रायंगल लिया, इसमें नब्बे डिग्री कहाँ है, सी पर है, तो सी के अपोजिट वाली साइड क्या हो जाएगी, हाइपोटेनस। मतलब अभी के लिए फिलहाल आपका बी डी क्या हो गया, हाइपोटेनस हो गया। तो यहाँ पे लिख लीजिए B D square is equal to base क्या हो जाएगा, बेस आपका बी सी हो जाएगा। बेस आप इस बी सी को भी ले सकते हैं या चाहे तो सी डी को भी ले सकते हैं, इस क्वेश्चन में कोई फर्क नहीं पड़ेगा। ओके, तो आपका बेस हो गया ये बी सी, square plus perpendicular हो जाएगा आपका सी डी स्क्वायर। यहाँ पे लिख लीजिए C D square. B D square is equal to B C की वैल्यू दी है थ्री, तो ये हो जाएगा three square plus C D की वैल्यू दी है ट्वेल्व, तो ये हो गया ट्वेल्व स्क्वायर। ओके, तो बी डी स्क्वायर हो गया यहाँ पे थ्री का स्क्वायर नाइन हो जाएगा, ट्वेल्व का स्क्वायर इसका मतलब ट्वेल्व इंटू ट्वेल्व ये हो जाएगा वन फोर्टी फोर। कितना हो जाएगा वन फोर्टी फोर। जब आप इसको सॉल्व करेंगे तो ये आएगा B D square is equal to one fifty three, या इसी को हम लिख सकते हैं B D is equal to under root one fifty three. Okay, मतलब ये जो बी डी की वैल्यू है ये कितनी आ गई under root one fifty three centimetre. Okay, इसके बाद देखेंगे in triangle A B D, हमने यहाँ पे कौन सा ट्रायंगल लिया है, A B D triangle. By apply by apply P T, by apply P T मतलब इस ट्रायंगल में हम Pythagoras Theorem का इस्तेमाल करेंगे। क्या होगा, H square is equal to B square plus P square. अच्छा, अब हम ए बी डी ट्रायंगल की बात कर रहे हैं तो ए बी डी ही ट्रायंगल को देखेंगे। इसमें नाइन्टी डिग्री कौन है, ये एंगल बी है, तो इसके अपोजिट वाला क्या हो जाएगा, यहाँ पर ये हाइपोटेनस हो गया, ये साइड आपकी बेस हो जाएगी। जो side B C D triangle में हाइपोटेनस थी वो साइड आपकी ए बी डी ट्रायंगल में बेस बन गई, और बचा क्या आपका ये हो जाएगा परपेंडिकुलर। ओके, तो देखेंगे हाइपोटेनस यहाँ पे क्या है, ए डी है, तो A D square is equal to base क्या है, बी डी है, तो B D square plus perpendicular क्या है, ए बी है। ओके, I hope आपको ये क्लियर होगा। देखिए ए डी की वैल्यू आपको दी हुई है कितना, थर्टीन, तो यहाँ लिख लीजिए थर्टीन का square is equal to B D square की वैल्यू आपको डायरेक्ट दी है। मेरी बात समझिए, बी डी स्क्वायर की वैल्यू आपको यहाँ पर डायरेक्ट दी है, तो कुछ बच्चे क्या होंगे यहाँ पर बी डी की वैल्यू रखेंगे, फिर इसका स्क्वायर लगाएंगे, स्क्वायर से अंडर रूट ये कैंसिल हो जाएगा, आपको आंसर वन फिफ्टी थ्री ही मिलेगा। लेकिन अगर आप थोड़ा अच्छे से इसको एनालाइज करें तो आप अपना टाइम बचा सकते हैं। बी डी स्क्वायर की डायरेक्ट वैल्यू हमको दी हुई है वन फिफ्टी थ्री, तो ये बी डी स्क्वायर की जगह हम क्या डायरेक्ट क्या लिख देंगे, one fifty three plus A B square. Okay, plus A B square, perpendicular का स्क्वायर था, परपेंडिकुलर यहाँ पे है क्या, ए बी है, तो ए बी का स्क्वायर, थर्टीन का स्क्वायर थर्टीन इंटू थर्टीन हो जाएगा आपका one sixty nine is equal to one fifty three plus A B square. ये इधर शिफ्ट हो जाएगा, ट्रांसपोज हो जाएगा, तो अपना साइन चेंज कर देगा। One sixty nine minus one fifty three is equal to A B square, तो आपका जो आंसर मिलेगा वो हो जाएगा A B square is equal to one sixty nine में से वन फिफ्टी थ्री माइनस करेंगे तो आएगा sixteen, then A B will be equal to under root sixteen, तो ए बी का आंसर आपका कितना आ गया, four centimetre. Okay, and this is your final answer. Okay student, आप इसका फटाक से स्क्रीनशॉट लीजिए, इसके बाद हम इस एक्सरसाइज का नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे, जल्दी से ले लीजिए।